हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति।
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे, बहुत बहुत स्वागत है। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह, मैं हूं आपके साथ Acharya Santoshi. पूरे दिन का हाल सबसे पहले सुबह सुबह है, सुबह सुबह पहले। कुछ लोग तो चार दिन पहले ही राशिफल डाल देते हैं, लेकिन हमें ताज़ा फील करवाना है आपको, तो ताज़ा ताज़ा लेकर आते हैं। बासी कौन खाएगा, ये चैनल ही जरा हटके है। तो आज हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आपके अपने रिश्ते आपके लिए बने हैं। कई दफ़ा ऐसा होता है कि रिश्तों में अनबन आ जाती है और ये अनबन किसी और कारण से नहीं, अपने ही वजहों से आ जाती है। कभी हम धन के चक्कर में अपने रिश्तों को तरजीह नहीं देते हैं, तो कभी हम अपने अहंकार के चक्कर में तरजीह नहीं देते हैं, तो कई बार हम खुद से ही अपने आप को आइसोलेटेड कर देते हैं कि हमको किसी रिश्ते से कोई मतलब नहीं, कोई सरोकार नहीं है, और फिर हम लोग अपने रिश्तों में ध्यान ना दे करके खुद पर हम लोग फोकस कर देते हैं और जिसकी वजह से रिश्ते हमसे दूर हो जाते हैं, छूट जाते हैं। आज इसी विषय पर हम चर्चा करेंगे आनंदनाथ पर, लेकिन पहले जान लेते हैं आज का पंचांग। मार्गशीर्ष माह कृष्ण पक्ष पंचमी तिथि शाम सात बजकर तीन मिनट तक रहेगा। चंद्रमा मिथुन राशि में है। आर्द्रा नक्षत्र दोपहर तक है। आर्द्रा का स्वामी राहु होता है। सूर्योदय छह बजकर बयालीस मिनट पर होगा, अर्थात अगर बाद में देख रहे हैं तो हो चुका है। सूर्य शुक्र बृहस्पति एक साथ, बुध वृश्चिक राशि में, शनि धनु राशि में, मकर राशि का केतु रहेगा, मिथुन का चंद्रमा, राहु कर्क राशि में और मंगल कन्या राशि में। इन्हीं ग्रहों पर आधारित पूरे दिन का हाल 24 घंटे का सबसे सटीक भविष्यफल। मेष राशि, आज का दिन आलस्य भरा रहेगा। रुका हुआ पैसा आपका वापस आ जाएगा। मित्रों के साथ बाहर घूमने टहलने का प्रोग्राम बन सकता है। बाहरी संबंधों से आज रिश्ता आपका मजबूत होगा। किसी महिला मित्र की मदद से बिगड़े काम बन जाएंगे। शुभ रंग आपके लिए हरा और भाग्य प्रतिशत पचपन। वृषभ राशि, धन आपके पास आता रहेगा, लेकिन दूसरी तरफ से जाने का भी रास्ता आज बन रहा है। वाहन खरीद सकते हैं। बड़ी लंबी यात्रा आज कर सकते हैं। यात्रा आपकी सुखद और लाभदायक रहेगी। विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। शिक्षा में रुचि लेंगे। कहीं नई जगह एडमिशन के लिए विचार कर रहे थे तो कर सकते हैं। शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत छाछठ। मिथुन राशि, चंद्रमा आपकी राशि में, व्यक्तित्व में निखार आएगा। बहुत सारे लोग आज आपसे अट्रैक्ट हो रहे हैं। कोई नया प्रपोजल मिल सकता है, कोई नया एग्रीमेंट मिल सकता है। मित्रों के साथ बाहर घूमने का प्रोग्राम बन सकता है। पेट की दिक्कत हो सकती है। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी और भाग्य प्रतिशत अड़सठ। कर्क राशि, उलझनों भरा दिन रहेगा, कई काम बिगड़ सकते हैं, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा। पिता के साथ तालमेल बिठाने की आवश्यकता है। मां के स्वास्थ्य पर आज खर्च बढ़ सकता है। धन संपदा की प्राप्ति रहेगी। वाहन आज मतलब चोटिल हो सकते हैं वाहन से, तो वाहन आज स्वयं ना चलाएं। भूरा रंग शुभ रहेगा, छियासठ प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, क्रोध की अधिकता आज रहेगी। ऑफिस में आज किसी के साथ मनमुटाव की स्थिति आ सकती है। आज आप पर झूठा लांछन लग सकता है, तोहमत लग सकता है। विदेश से खुशखबरी मिल सकती है। सिंह राशि वालों के लिए आज कोर्ट कचहरी के मामले में जीत मिलने की संभावना प्रबल है। शुभ रंग पीला, भाग्य प्रतिशत सतहत्तर। कन्या राशि, मंगल की मजबूत स्थिति आज मकान संबंधी समस्त समस्याओं से आपको बाहर निकाल रही है। किसी बड़े अधिकारी से आज कुछ काम निकल सकता है। मंगल मजबूत है, लिहाजा जो कोर्ट कचहरी के मसले थे उसमें भी जीत मिल रही है। प्रेम संबंधों के मामले में मंगल ठीक नहीं है। शुभ रंग लाल, भाग्य प्रतिशत सत्तर। तुला राशि, सर पर कहीं चोट आदि की संभावना आज है। जल्दीबाजी बिल्कुल भी घातक रहेगा। आज कुछ लग्जरी चीज़ों पे खर्च हो सकता है। कोई बहुत बड़ी समस्या का हल निकलेगा। आज नया प्रेम प्रसंग शुरू हो सकता है। परिवार में किसी नए मेहमान के आगमन की पूर्ण संभावना बन रही है। नई नौकरी के भी पूर्ण संकेत मिल रहे हैं। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी और भाग्य प्रतिशत छाछठ। वृश्चिक राशि, मन चंचल रहेगा, शादी तय हो सकती है, मन में प्रसन्नता का वातावरण रहेगा। आज नृत्य कला मनोरंजन से जुड़े लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा है। अवार्डेड हो सकते हैं, इनाम पा सकते हैं। धन आपके पास पूरी तरह से आएगा, धन की कोई चिंता नहीं है। वृश्चिक के लिए शुभ रंग आज बैगनी है और भाग्य प्रतिशत साठ। धनुराशि, शनिदेव आज धन बढ़ा देंगे। बाहरी लोगों की मदद से कोई बहुत बड़ा काम बन सकता है। आज अपनों का साथ नहीं मिलेगा। शनिदेव आए हैं ना, स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दीजिएगा। आज स्वास्थ्य गड़बड़ हो सकती है। वाहन चलाते समय सावधानी बरतिएगा। मध्य चरण की साढ़े साती आपके लिए ठीक नहीं है। जल्दीबाजी आपके लिए घातक रहेगा। शुभ रंग आपके लिए हरा, भाग्य प्रतिशत बयासी। मकर राशि, केतु आपकी राशि में है। लोगों की बातों को अन्यथा लेने का आदत छोड़ दीजिएगा। कुछ बहुप्रतीक्षित कार्य आज संपन्न होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। कोई आपको क्या कहता है, just concentrate to your target. शुभ रंग सफेद, भाग्य प्रतिशत साठ। मकर राशि, अज्ञात आशंकाएं परेशान कर सकती हैं। कोई बहुत बड़ा काम बनने वाला है। ससुराल से संबंध मधुर होगा। शादी तय होते होते टूट सकती है। प्रेम संबंधों में भी आज कुछ टूट की संभावना है। कुंभ राशि वालों के लिए आज के दिन पश्चिम दिशा की यात्रा से बहुत लाभ होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला है और भाग्य प्रतिशत उनसठ। अंतिम राशि मीन, धन आपके पास आएगा, चिंता एकदम मत करिएगा धन के लिए। रुका धन भी आज मिलेगा, नया काम भी शुरू हो सकता है, नया एग्रीमेंट भी कर सकते हैं। विदेश जाने का ख्वाब आपका पूरा हो सकता है। पिता के स्वास्थ्य पे चल रहा धन आज बचेगा। किसी बहुत बड़े प्रोजेक्ट पे आप काम करेंगे जो आपके लिए बहुत फक्र की बात होगी। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी और भाग्य प्रतिशत सत्तर। अब बता देते हैं ऐसे लोग जिनका जन्मदिन आठ नवंबर को है, ऐसे लोगों के लिए आपका पूरा वर्ष कैसा रहेगा, आपके लिए जीवन यह साल जन्मदिन के बाद कैसा बीतेगा ये जानते हैं Happy Birthday में। तो अगर आज आपका जन्मदिन है तो आपके लिए पूरे वर्ष की सौगात लेकर के हम आ गए हैं सीर संतोष संतोषी। आप यूट्यूब चैनल का भी नाम बदला हुआ देख रहे हैं ना, इसको आप लोग गूगल करिएगा। कुछ लोग पूछ रहे थे सीर का मतलब क्या होता है, जब अतिमा जी ने हमको बताया तो हमें भी नहीं पता था, तो फिर हमने भी डिक्शनरी में ही देखा। सीर का मतलब होता है भविष्य दृष्टा, भविष्यवक्ता, पैगंबर आदि जो उसमें लिखा है, दूरदर्शिता और ज्योतिषी, मिला जुला कर ज्योतिषी। तो संतोष संतोषी के साथ सीर यस की वजह से इसको कनेक्ट करने का कोशिश किया गया है। ट्रिपल एस, तीन परिपूर्णता का अंक है, तीन देव और कई चीज़ें तीन से हैं, कभी इस पर भी हम चर्चा करेंगे, फिलहाल तो अभी समय कम है। तो आज आते हैं, पहले बताते हैं कि अगर आपका आज जन्मदिन है अर्थात आठ नवंबर को, तो आपके लिए पूरा वर्ष कैसा बीतेगा। बहुप्रतीक्षित कार्य आपके संपन्न होंगे, बहुत सारे जो काम आपके पेंडिंग थे वो आज हो जाएंगे। चंद्रमा की मजबूत स्थिति मिथुन राशि में बहुमुखी प्रतिभा विकसित करेगा। कई काम आप एक साथ लेंगे, खूब सारी धार्मिक यात्राएं होंगी। जनवरी से लेकर के और मई के बीच में मकान, वाहन और नई नौकरी के संकेत हैं। शादी अगर अभी तक तय नहीं हुई थी तो करीब तीन महीने अर्थात मार्च के बाद शादी तय होने की संभावना, अगर विवाह के योग्य थे और आप आठ नवंबर को पैदा हुए हैं। एक मामला गड़बड़ रहेगा, कुछ प्रसिद्धि प्रभावित हो सकती है, तो अपने चरित्र पर ध्यान दीजिएगा, अपने संबंधों पर ध्यान दीजिएगा। बहुत ज़्यादा बड़बोलापन आपके लिए इस वर्ष घातक रहेगा। तो आपका पूरा वर्षफल हमने बताया छोटे में, थोड़े में। उपाय अब हम बता देते हैं आपको क्या करना होगा। सवा किलो नमक किसी सफाई कर्मचारी को आज ही दान कर दीजिएगा और तीन पीपल का पौधा पश्चिम दिशा में कहीं लगा दीजिएगा। बस इतना करिए और फिर देखिए पूरा वर्ष आपका Happy Birthday कितना हैप्पी बीतता है। बढ़ते हैं आगे और अब हम बता देते हैं आपके लिए कि अगर आप कुछ विशेष करने वाले हैं, तो उससे पहले भाग्याक्षर क्या है आपका, आइए जानते हैं। आपका भाग्याक्षर आज का है मेष के लिए ता है, वृषभ के लिए रा, मिथुन के लिए ला अक्षर, कर के लिए का, सिंह के लिए जा अक्षर, कन्या के लिए गा, तुला के लिए ना अक्षर, वृश्चिक के लिए था, धनु के लिए खा अक्षर, मकर के लिए पा, कुंभ राशि के लिए डा अक्षर और मीन के लिए वा। ये शुभ अक्षर आपका दिव्य भाग्याक्षर आपके लिए है। इस भाग्याक्षर को एक सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से कलम से अपने पास लिख करके रख लीजिएगा और 24 घंटे हंसते रहिए, गुनगुनाते रहिए, मस्त रहिए। तो चलिए अब जान लेते हैं आपके लिए सबसे खास की कुंजी Success Key. आज घर से निकलने से पहले तीन काली मिर्च ब्लैक पेपर खा करके और फिर घर से निकलिए। ध्यान देना है कि पानी नहीं पीना है, पानी बिना पिए घर से निकलना है। बारी आ गई है जानने की आज के हमारे लकी विजेता के विषय में कि आज हमारा, आज हमने किसका मेल सेलेक्ट किया है। मेल पर हम चर्चा करेंगे, लेकिन पहले जान लेते हैं आज के लकी विजेता के बारे में। उनका नाम ये हैं दिशा राजपाल। दिशा जी, बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत बधाइयाँ। डिटेल आपकी हमारे समक्ष है और इस डिटेल के अनुसार जो आपका डिटेल आपने दिया है 14 मार्च 1994, 1994, समय बताया है आपने नौ बज के पैंतीस मिनट पी एम अर्थात इक्कीस पैंतीस, और जगह है आपकी रायबरेली। चलिए, प्रश्न है आपका, मेरी कुंडली में गवर्नमेंट जॉब बैंकिंग सेक्टर का योग है कि नहीं और कब तक लग जाएगी, मैं बहुत परेशान हूँ। चलिए आइए देखते हैं आपकी कुंडली के हिसाब से आपकी कुंडली में किस प्रकार के सरकारी नौकरी का योग है। दिशा जी, तुला लग्न है, बृहस्पति आपके लग्न में बैठा हुआ, मंगल बुध शनि एक साथ बैठे हुए हैं और कहीं से भी चंद्रमा का संबंध मंगल से नहीं है, लेकिन सूर्य एक साथ बैठा है। नवांश कुंडली पे निगाह डालते हैं तो बुध आपके दसम भाव में बैठे हैं, लेकिन सूर्य मंगल का संबंध बहुत प्रबल है। शत प्रतिशत आप बैंकिंग सेक्टर में नौकरी पा रही हैं। बारह डिग्री का आपका लग्न है, बहुत मजबूत आपका लग्न है। शुक्र की महादशा में अभी वर्तमान समय में अंतर्दशा आपकी चल रही है बृहस्पति की नवंबर 18 तक। इसी वर्ष आपकी नौकरी लग जाएगी। उपाय के तौर पर शुक्रवार मां संतोषी का व्रत करिएगा और जितना हो सके बड़ों का आशीर्वाद लेते रहिएगा। बस इतना सा उपाय करना है और चमत्कार का लाभ लेना है। बारी आ चुकी है अब जानने की आज का खास आनंदनाथ।
बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से, आप सब देख रहे हैं खास आनंदनाद सीर संतोष संतोषी के साथ ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। आज का विषय हमने जो लिया है वो है भाई, सगे संबंधी, हमारे अपने परिचित, अगर इन सब से अनबन होने लग जाए, इन सब से बिल्कुल भी ना निभे और कारण हो धन, आपका पैसा, तो क्या करें? ऐसा क्या किया जाए कि इस धन की वजह से किसी के साथ संबंध खराब ना हो और हर प्रकार से धन हमारे साथ एक शुभता लेकर आए, एक प्यार लेकर आए, एक मोहब्बत लेकर आए। उपाय क्या है बताएंगे, लेकिन पहले कुंडली का योग देखिएगा। द्वितीय और तृतीय का संबंध धन के कारण खत्म कर देता है रिश्तों को। कुंडली में सेकंड हाउस और थर्ड हाउस का स्वामी, आप देखेंगे कि मकर लग्न वाले जब अमीर बनते हैं तो उनके अपने टूट जाते हैं, छूट जाते हैं, दूर हो जाते हैं, चाहे वो माता पिता हो या भाई बहन हो, क्योंकि मकर लग्न में बृहस्पति लग्न और द्वितीय शत्रुवत होते हैं। तो दो सूत्र निकला, द्वितीय तृतीय का संबंध हो, द्वितीय तृतीय शत्रुभाव रखते हो, द्वितीय तृतीय में किसी प्रकार का इत्तेसाल योग हो, तो ऐसे में आपके अपने लोगों से आपका रिश्ता टूट जाएगा जैसे ही आपके पास धन आएगा। उपाय क्या करें? उपाय हम बता देते हैं। एक काले रंग का चौकोर कपड़ा ले लीजिए, उस पर अपनी तीन पीढ़ियों के लोगों का नाम लिखिए। जैसे आपने अपना लिख दिया, अपने पिता का लिख दिया, अपने दादा का लिख दिया। लिखने के लिए सरसों के तेल के साथ बेलपत्र, बेलपत्र, बिल्व पत्र जो शंकर जी को चढ़ाते हैं, वो पीस कर पानी से, पानी हल्का सा मिला के पीस लीजिए और लोहे की कील से लिखिएगा चौकोर कपड़े पे। इसके बाद कपड़े को सात बार तह कर दीजिए और फिर कोर्ट की तारीख में अगर जाएं, लड़ाई झगड़ा अगर हुआ है तो उसको तारीख पे जाते हुए पीपल के नीचे डाल दीजिए और फिर चले जाइएगा। अगर यह प्रयोग मंगलवार या शनिवार को किया जाए तो महाशुभ होगा। मान लीजिए कि अगर कोर्ट आज की तारीख नहीं है और ऐसे लोग से अगर आप संबंध रीस्टार्ट करना चाहते हैं तो उनसे बात करने से पहले इसे आप पीपल के नीचे डाल दीजिएगा। बस इतना सा आपको काम करना है और पूरी तरह से आपको शुभता का अंदाजा लग जाएगा कि कितना शुभ ये उपाय आपने कर दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए, हमें इतना स्नेह देने के लिए, हमें इतना लाड़ देने के लिए। ये प्यार यूं ही बनाए रखिएगा, इसी में आनंद आएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।
हमें अपना प्यार देने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिएगा।
Acharya Santoshi ji के आगामी कार्यक्रम इस प्रकार है।
जानकारी व अपॉइंटमेंट के लिए संपर्क करें double nine one zero two nine one eight five zero और double nine double nine zero two four zero double nine.